हेलो दोस्तों, आप सभी का the logical Indian YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूँ एडवोकेट पंकज कुमार त्रिपाठी, लखनऊ से। दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे कि क्या नरेंद्र मोदी जी की तीसरी शपथ प्रधानमंत्री के रूप में गैर संवैधानिक हुई है। दरअसल यह सवाल उठा है पूर्व राष्ट्रपति श्री के आर नारायणन जी के विशेष सचिव की ओर से। के आर नारायणन जी भारत के पहले ऐसे राष्ट्रपति हैं जो दलित समाज से आते हैं, जो हेराल्ड जे लास्की के शिष्य हैं, जिन्हें आधुनिक राजनीति विज्ञान का जनक कहा जाता है। हेराल्ड जे लास्की पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के मित्र थे और पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने जब के आर नारायणन जी को उनके पास शिक्षा के लिए भेजा था तो विशेष रूप से हेराल्ड जे लास्की से अनुरोध किया था कि भारत के इस सपूत को आप अच्छी शिक्षा दीजिएगा। तो के आर नारायणन जी के साथ काम करने वाले बी एल साहू जी ने जो सवाल किया है, वो संवैधानिक मर्यादाओं के आधार पर उठाया गया एक बहुत वाजिब सवाल है। जैसा कि मीडिया में खबरें आ रही हैं, बी एल साहू जी ने एक आक्षेप किया है और कहा है कि नरेंद्र मोदी जी ने जो प्रधानमंत्री के रूप में तीसरी बार शपथ ग्रहण किया है, इसमें संवैधानिक परंपराओं का राष्ट्रपति कार्यालय की ओर से पालन नहीं कराया गया। यानी यह आक्षेप जितना प्रधानमंत्री पर है, उससे ज़्यादा महामहिम राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी पर है। दरअसल परंपरा यह है कि कभी भी लोकसभा चुनाव होने के बाद हर एक पार्टी अपने अपने सांसदों के द्वारा अपने संसदीय दल का नेता चुनती है। बहुत बार यह चुनाव केवल औपचारिक होता है, लेकिन औपचारिकता निभाई जाती है। चुनाव में जीत कर आए हर पार्टी के सांसद अपने संसदीय दल के नेता का चुनाव करते हैं। बहुमत प्राप्त दल के नेता को प्रधानमंत्री के रूप में राष्ट्रपति आहूत करते हैं। जब बहुमत न मिला हो, तब चुनाव पूर्व गठबंधन अगर बहुमत पाया है, जैसा कि इस बार हुआ है, तो उस गठबंधन के द्वारा चुने गए नेता को प्रधानमंत्री पद पर शपथ के लिए आहूत करती हैं, निमंत्रण देते हैं। और अगर कोई गठबंधन भी चुनाव में बहुमत न पाया हो तो फिर सबसे बड़े दल के नेता को पहले बुलाया जाता है, लेकिन दल के नेता को समझिएगा, और बाद में उससे बहुमत साबित करने के लिए कहा जाता है। यदि वह बहुमत साबित कर लेता है तो ठीक है, नहीं तो इस्तीफा दे दिया या बहुमत नहीं साबित कर पाया तो फिर दूसरे विकल्प के रूप में अन्य लोगों को अवसर दिया जाता है। इस बार 2024 के चुनाव में दो परिस्थितियाँ देखने को मिली हैं। पहली परिस्थिति यह है कि 2014 और 2019 की तरह कोई एक पार्टी पूर्ण बहुमत नहीं पाई है। दूसरा कि सबसे बड़ी पार्टी बीजेपी है, और तीसरा यह कि चुनाव पूर्व गठबंधन बहुमत पाया है एनडीए।
तो ऐसे में दो आधारों पर नरेंद्र मोदी जी को प्रधानमंत्री पद पर शपथ ग्रहण के लिए बुलाया जा सकता है। सबसे पहला कि सबसे बड़े दल के नेता के नाते और दूसरा कि चुनाव पूर्व गठबंधन के नेता के नाते। अब बीएल साहू जी ने जो सवाल किया है, वो ये किया है कि हर एक पार्टी की अपनी एक अहमियत है निर्वाचन आयोग की निगाह में। चुनाव पूर्व गठबंधन एक राजनीतिक प्रयास है, उसकी कोई संवैधानिक या वैधानिक दायित्व और मान्यता नहीं होती है। वो इस तरह की एक सहूलियत है कि इतनी सीटों पर हम अपने प्रत्याशी नहीं खड़े करेंगे, आप खड़े कर लेना, इतने पर आप नहीं खड़े करेंगे, हम कर लेंगे। अन्यथा चुनाव पूर्व गठबंधन में जो राजनीतिक दल जाते हैं, इनका आपस में कोई वैधानिक दायित्व तो एक दूसरे के प्रति नहीं होता। वैधानिक दायित्व तो किसका होता है? हर एक दल के सांसद का अपने दल के प्रति। अगर वो दल के खिलाफ कोई कार्य करेंगे तो दल बदल के दोषी माने जाएँगे। तो ऐसे में सबसे पहला एक कार्य होता है संसदीय दल के नेता का चुनाव। पार्टियाँ अपने संसदीय दल के नेता का चुनाव करती हैं, एक औपचारिकता निभाती हैं। लेकिन इस बार क्या हुआ कि भारतीय जनता पार्टी जो 240 सांसदों वाली पार्टी है, उसने अपने संसदीय दल के नेता के चुनाव के लिए कोई औपचारिकता निभाई ही नहीं। यानी भाजपा संसदीय दल की कोई बैठक ही नहीं हुई। और जब बैठक ही नहीं हुई तो संसदीय दल का नेता नरेंद्र मोदी को चुना ही नहीं गया। बैठक किसकी हुई? राजग राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए की। और एनडीए के गठबंधन में नेताओं ने, सांसदों ने नहीं, जो जो पार्टियाँ उसमें शामिल हैं उन पार्टियों के नेताओं ने नरेंद्र मोदी जी को समर्थन देने की घोषणा कर दी। और यही घोषणा पत्र लेकर के वो चले गए राष्ट्रपति भवन में और वहाँ उनको प्रधानमंत्री पद पर शपथ के लिए बुला दिया गया और शपथ करा दी गई। लेकिन जो संसदीय दल की एक बहुत महत्वपूर्ण परंपरा है कि हर एक दल चुनाव के बाद अपने में से एक सांसद को विधानसभा में चलेंगे तो अपने में से एक विधायक को अपना नेता चुनेगा। तो हर एक पार्टी चुनाव जीतने के बाद अपने नवनिर्वाचित लोकसभा सांसदों में से एक को संसदीय दल का नेता चुनती है। अगर उसे ही प्रधानमंत्री पद पर जाना है तो यदि वह पार्टी बहुमत में है तो फिर वही संसदीय दल का नेता जो चुना गया, जैसे 2014 में और 2019 में नरेंद्र मोदी जी को बीजेपी ने संसदीय दल का नेता चुना, औपचारिकता निभाई थी।
तो फिर वही प्रधानमंत्री पद के रूप में दावा करते हैं और राष्ट्रपति उन्हें शपथ ग्रहण कराते हैं। अगर वो बहुमत नहीं पाए हैं तो फिर अन्य दलों के गठबंधन का जो सहयोग उनको प्राप्त होता है वो पत्र लेकर जाते हैं, राष्ट्रपति के सामने पेश करते हैं। ये तब होता है जबकि जिसको प्रधानमंत्री पद पर जाना है वो स्वयं लोकसभा सांसदों में से एक है। बहुत बार ऐसा पाया गया है कि कोई राज्यसभा का सांसद प्रधानमंत्री पद की शपथ लेता है, जैसे डॉक्टर मनमोहन सिंह जी, तो वो लोकसभा संसदीय दल का नेता नहीं होता, लेकिन लोकसभा में जो उसकी पार्टी होती है वो राष्ट्रपति के सामने प्रस्ताव रख देती है कि हम इनको प्रधानमंत्री के रूप में समर्थन दे रहे हैं। यहां तक कि किसी ऐसे व्यक्ति को भी प्रधानमंत्री पद के लिए समर्थन दिया जा सकता है जो न तो लोकसभा का सांसद हो न राज्यसभा का सांसद हो। अगर बहुमत उसके समर्थन में पत्र देता है तो राष्ट्रपति उसे ही प्रधानमंत्री नियुक्त कर सकते हैं, कर सकती हैं। हाँ, छह महीने के भीतर उसे लोकसभा या राज्यसभा में से किसी न किसी एक सदन का सदस्य बनना अनिवार्य होता है। तो संसदीय दल का नेता चुनने की औपचारिकता पूरी किए बिना ही नरेंद्र मोदी जी को जो शपथ ग्रहण करा दी गई है राष्ट्रपति महामहिम द्रौपदी मुर्मू जी द्वारा, क्या यह असंवैधानिक है? इस पर मैं संविधान के अनुच्छेद 75 आर्टिकल 75 क्लॉज 1 और क्लॉज 3 का उदाहरण दूंगा, साथ में क्लॉज 5 भी जोड़ूंगा, तो 1 3 5 तीनों ऑड नंबर है क्लॉजेज में। संविधान का अनुच्छेद 75 खंड 1 कहता है प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पर करेगा। The Prime Minister shall be appointed by the President and the other ministers shall be appointed by the President on the advice of the Prime Minister. यानी प्रधानमंत्री की नियुक्ति होती है, चुनाव नहीं होता है, नियुक्ति होती है। चुनाव उसका सांसद के रूप में होता है। प्रधानमंत्री की नियुक्ति होती है। यह नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। क्या कोई शर्त है? जी नहीं, कोई शर्त नहीं है। अन्य मंत्रियों के लिए शर्त है कि अन्य मंत्रियों की नियुक्ति वो प्रधानमंत्री के परामर्श से करेगा, लेकिन स्वयं प्रधानमंत्री किसे वो नियुक्त करे, इस पर कोई शर्त खंड एक में क्लॉज वन में नहीं है। इस पर शर्तें कहां मिलेंगी? इस पर शर्त मिलती है क्लॉज थ्री में। क्लॉज थ्री में क्या शर्त है कि मंत्री परिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगी। The council of ministers shall be collectively responsible to the house of the people.
यहीं से लोकसभा में बहुमत की आवश्यकता पड़ती है। यानी राष्ट्रपति जिसे चाहे उसे प्रधानमंत्री नियुक्त कर दें, लेकिन उसे आगे चल करके लोकसभा का विश्वास जीतना होगा, क्योंकि वह लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगा मंत्रिपरिषद के साथ। अगर लोकसभा में बहुमत नहीं मिलेगा तो राष्ट्रपति के चाहने से भी सरकार नहीं बचेगी। यानी राष्ट्रपति औपचारिकता में नियुक्ति तो कर देंगी, लेकिन जिसको प्रधानमंत्री बना दिया, जिसको मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष, मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष कौन है? प्रधानमंत्री बना दिया, उसकी सरकार तभी चलेगी जबकि लोकसभा के प्रति अपने उत्तरदायित्व को निभा पाए, यानी कि बहुमत हासिल कर पाए। तो अगर नरेंद्र मोदी जी बहुमत हासिल कर लेते हैं तो क्या इस बात का कोई फर्क पड़ेगा कि संसदीय दल का नेता चुने जाने की औपचारिकता के बिना ही उन्हें शपथ दिला दी गई थी और उन्होंने लोकसभा में बहुमत भी प्राप्त कर लिया? क्या कोई फर्क पड़ेगा? साथ में जो खंड पांच की बात कर रहा था उसको भी जोड़ देता हूं कि अगर किसी ऐसे व्यक्ति को नियुक्त कर दिया गया प्रधानमंत्री के तौर पर जो दोनों में से किसी सदन का सदस्य नहीं है, तो खंड पांच में लिखा गया है, कोई मंत्री जो निरंतर छह मास की किसी अवधि तक संसद के किसी सदन का सदस्य नहीं है, उस अवधि की समाप्ति पर मंत्री नहीं रहेगा। यहां मंत्री शब्द में स्वयं प्रधानमंत्री भी आता है। तो अगर किसी ऐसे व्यक्ति को नियुक्त कर दिया गया जो संसद के किसी सदन का सदस्य नहीं है, तो उसे प्रधानमंत्री बनने के छह महीने के भीतर लोकसभा या राज्यसभा दोनों में से किसी न किसी का सदस्य बनना अनिवार्य होता है। यूपीए वन की जो सरकार बनी थी 2004 में, उस बार प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी को जब नियुक्त किया गया उस समय वो कहीं के भी सांसद नहीं थे, बाद में उनको राज्यसभा का सांसद बनाया गया था। तो यह एक प्रक्रिया है, यानी राष्ट्रपति किसे प्रधानमंत्री के तौर पर नियुक्त करेंगी इस पर कोई पहली शर्त नहीं है, यानी पहले से कोई शर्त नहीं है। बाद की शर्त है कि उसे लोकसभा में बहुमत साबित करना होगा और यदि वह सदस्य नहीं है दोनों में से किसी सदन का, तो सदस्यता लेनी पड़ेगी। तो राष्ट्रपति पर शर्त केवल इतनी भर आती है कि जिस किसी को ये प्रधानमंत्री नियुक्त करें वह संसद का सदस्य बनने की योग्यता रखता हो, भले नहीं चुना गया लेकिन योग्यता रखता हो जिस समय उसको नियुक्त किया गया। तो अभी तक जो मैंने बताया ये संविधान में लिखी बात है। अब बात आती है संसदीय परंपराओं की। संसदीय परंपराओं के अनुसार राष्ट्रपति जब किसी व्यक्ति को प्रधानमंत्री पद की शपथ दिलाने के लिए बुलाते हैं तो इस बात का ध्यान रखते हैं कि वह बहुमत भी साबित करने की योग्यता रखता हो। और बहुमत साबित करने की योग्यता रखने वाला होने के लिए जरूरी है कि उसको उसका खुद का दल समर्थन दे रहा हो, यानी संसदीय दल का नेता चुना गया हो, और यदि वह लोकसभा का सांसद नहीं है तो संसदीय दल ने उसको समर्थन किया हो, जो मोदी जी की तीसरी बार के शपथ ग्रहण के मामले में नहीं हुआ।
और दूसरा, अगर उसका बहुमत खुद का नहीं है, जैसा मोदी जी का नहीं है, तो अन्य गठबंधन के दलों ने भी पत्र दिया हो कि हम इनका समर्थन करेंगे, क्योंकि राष्ट्रपति ऐसे प्रयोग नहीं कर सकते कि रोज सरकार बने और बिगड़े। ऐसा करने से परंपराओं के जरिए रोका गया है। लेकिन जो नरेंद्र मोदी जी को इस बार शपथ दिलाई गई तो गठबंधन का समर्थन तो उन्होंने पेश कर दिया, संसदीय दल के नेता चुने जाने का कोई पत्र उन्होंने नहीं पेश किया है, फिर भी शपथ ग्रहण करा दी गई। तो क्या यह शपथ असंवैधानिक है? जी नहीं। अभी जो अनुच्छेद 75 के खंड एक में आपने पढ़ा, उसमें ऐसी कोई शर्त लिखी ही नहीं है। फिर ये जो परंपराएं हैं उनका क्या महत्व है? इन परंपराओं का महत्व सुचिता बनाए रखने में है, मर्यादा बनाए रखने में है। ये उसी तरह से हैं कि जैसे जो महिलाओं के लिए रिजर्व सीट है, बुजुर्गों के लिए रिजर्व सीट है, उस पर अगर कोई हट्टा कट्टा नौजवान बैठा है तो उसे तो खड़ा करा दिया जाएगा, उसे खड़ा होना पड़ेगा, सीट छोड़नी पड़ेगी किसी महिला के आने पर, किसी बुजुर्ग के आने पर। लेकिन जो नॉन रिजर्व सीट है, अगर उस पर भी कोई नौजवान हट्टा कट्टा व्यक्ति, स्वस्थ व्यक्ति बैठा है और कोई गर्भवती महिला आ गई, कोई बीमार व्यक्ति आ गया, कोई वृद्ध आ गया, कोई विकलांग आ गया, दिव्यांग आ गया, कोई महिला अपने छोटे से बच्चे को गोद में लेकर आ गई, तो उस उससे भी अपेक्षा की जाती है कि वो अभी सीट छोड़कर ऐसे किसी को दे दे। इसको कहते हैं सुचिता। और ये नियम भी बहुत लंबी दूरी वाली यात्रा पर लागू नहीं होता, रिजर्व सीट पर लागू नहीं होता। तो कुछ सुचिताएं इस तरह की बनी हुई हैं। इससे क्या है कि राष्ट्रपति मनमानापन पर नहीं उतारू हो जाएंगे, खासकर तब जबकि किसी दल को बहुमत न मिला हो। तो द्रौपदी मुर्मू जी ने एक बहुत बड़ी चूक तो की है, लेकिन उस चूक के बावजूद भी शपथ ग्रहण संवैधानिक है। यानी यहां द्रौपदी मुर्मू जी की इस बात के लिए आलोचना होगी कि उन्होंने एक औपचारिकता की पूरी किए जाने की अपेक्षा नहीं की। उनको मांगना चाहिए था कि आप संसदीय दल के नेता का प्रमाण पत्र भी ले आइए, चूंकि आप लोकसभा सांसद हैं। तो क्या बीजेपी के लोकसभा सांसदों की कोई बैठक हुई और उसमें आपको औपचारिक रूप से नेता चुना गया? मैं बार-बार औपचारिक शब्द लगा रहा हूं। अनौपचारिक तौर से तो जिसे प्रधानमंत्री पद का दावेदार बनाकर चुनाव लड़ा गया है, उसके लिए पार्टी और गठबंधन तैयार ही था, लेकिन वो जनता से वोट मांगने के लिए था। जनता ने जिन सांसदों को चुन लिया वोट उनके पास है, क्या उन्होंने आपको चुना? समझिएगा दोस्तों, यह उसी तरह से है कि धारा 370 हटाने पर नरेंद्र मोदी जी ने वोट मांगा, जनता ने भरपेट वोट दे दिया। तो क्या बिना संसद में बहस किए, बिना कानून लाए मौखिक रूप से कह दें धारा 370 हट जाए और हट जाएगी?
इस आधार पर कि हम तो इसी नाम पर चुनाव लड़कर आए हैं, हमें तो बहुमत मिला है। ऐसा नहीं हो सकता। आप बहुमत भले लेकर आए हैं, फिर सांसदों के सामने ले जाइए और वहाँ पास करवाइए। उसी तरह से भले आपको प्रधानमंत्री पद का दावेदार बना करके बीजेपी ने चुनाव लड़ा था, लेकिन चुनाव में ये बात जनता के सामने थी कि आप प्रधानमंत्री पद के दावेदार हैं। जनता ने जिन सांसदों को चुन लिया, अब उन्हें फिर एक बार मौका मिलना चाहिए कि वह औपचारिकता ही सही एक बार यह कार्य करें कि आपको अपना नेता वो माने। फिर उस पत्र के साथ आपको राष्ट्रपति जी के पास जाना चाहिए था। तो यह गलती नरेंद्र मोदी जी की तरफ से भी हुई है। क्यों ऐसी गलती हुई है, जबकि 2014 और 2019 में नरेंद्र मोदी जी ने संसदीय दल के नेता चुनने की औपचारिकता पूरी करने के बाद ही शपथ ग्रहण का कार्यक्रम करवाया था। इस बार इस औपचारिकता को दरकिनार क्यों किया गया? राजनीतिक सवाल इसमें यह है कि क्या नरेंद्र मोदी जी को यह डर था कि यदि ऐसा कोई चुनाव करवाया गया संसदीय दल के बैठक में तो कोई और संभावित उम्मीदवार आ जाएगा प्रधानमंत्री पद के लिए, क्योंकि वहाँ अगर कोई विरोध करेगा तो उस पर दल बदल कानून लागू नहीं होगा। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, संसद में अगर कल नरेंद्र मोदी जी बहुमत लेने जाएँगे और भाजपा के कुछ सांसद न वोट दें तो दल बदल के तहत दोषी हो जाएँगे और वो सदन के अयोग्य हो जाएँगे, उनके सांसद सदस्यता समाप्त हो जाएगी। लेकिन अगर वो अपने संसदीय दल की बैठक में विरोध करते नरेंद्र मोदी जी का, तो उनके खिलाफ दल बदल का कोई कानून लागू नहीं होता। तो आखिर अंतर के इतने बड़े प्रभाव को नजरअंदाज क्यों किया गया? मैं फिर से कहता हूँ कि इन सभी चीजों के नजरअंदाज कर देने पर भी संविधान के अनुसार नरेंद्र मोदी जी ने जो तीसरी बार शपथ ली है वह संवैधानिक है, उस पर कहीं से कोई धब्बा नहीं है। लेकिन संवैधानिक मर्यादाओं का उल्लंघन हुआ है, संसदीय परंपरा का अननुपालन हुआ है और भाजपा के सांसदों को जो अपना नेता चुनने का एक लोकतांत्रिक अधिकार मिलना चाहिए था, दल बदल के दोषी पाए जाने के डर से निश्चिंत रहते हुए उससे उनको हक वंचित किया गया है। यह रही संवैधानिक व्याख्या। फिर भी मैं फिर से एक बार स्पष्ट कर दूँ कि शपथ ग्रहण हो जाने के बाद यदि वह लोकसभा में बहुमत हासिल कर लेते हैं तो उनके शपथ को कहीं भी असंवैधानिक घोषित नहीं किया जा सकता है। इस वीडियो में इतना ही। संविधान पर लिखी मेरी इस पुस्तक को आप अगर मंगवाना चाहते हैं तो नीचे दिए गए फोन नंबर पर संपर्क करिएगा। बहुत ही जल्दी मैं किसी इसी तरह की विधिक वीडियो पर आपके सामने मुखातिब होऊँगा। तो के आर नारायणन जी के साथ काम करने वाले बी एल साहू जी ने जो सवाल किया है वो संवैधानिक मर्यादाओं के आधार पर उठाया गया एक बहुत वाजिब सवाल है। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल सब्सक्राइब न क्यों सब्सक्राइब करिएगा। जय संविधान।